Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में हम psychiatric की रिक्वायरमेंट देखेंगे जो कि process recording होती है। वीडियो के शुरू करने से पहले मैं आपको एक बात बताना चाहती हूँ कि प्लेलिस्ट हमारे चैनल की आप ज़रूर देखा करो, क्योंकि प्लेलिस्ट में बहुत सी ऐसी चीज़ें हैं जो आप लोग कमेंट तो करते हो कि ये चीज़ अपलोड कर दो, ये रिक्वायरमेंट की ज़रूरत है, ये क्राइटेरिया चाहिए। तो आप अगर प्लेलिस्ट देखोगे तो आपका मैक्सिमम क्राइटेरिया आपको वहाँ अवेलेबल मिल जाएगा, वहाँ आप ज़रूर देखो प्लीज़। Psychiatric की रिक्वायरमेंट की काफ़ी टाइम से बहुत ज़्यादा डिमांड थी, मैंने कहा था थोड़े टाइम बाद मैं अपलोड करूँगी। process recording हमारे पास है, ये एक फ़ाइल थी और ये जो फ़ाइल है ये मेरी ही फ़ाइल है, मेरा ही बना हुआ है। तो ये हमने क्या किया था, हमने अलग से ए फोर शीट पे या दूसरी शीट पे अपनी रिक्वायरमेंट्स को नहीं बनाया था। हमको हमारे जो टीचर थे उन्होंने एक फ़ाइल प्रोवाइड करी थी, प्रैक्टिकल फ़ाइल जो होती है उसमें सब कुछ था। उसमें एनसीपी भी था, case study, case presentation, process recording और मेंटल स्टेटस एग्जामिनेशन, सब कुछ ही था, सारे प्रोसीजर भी थे। तो हमने एक फ़ाइल के अंडर ही बना दिया था। तो process recording आप लोग, आपको पता होना चाहिए होता क्या है। तो जो भी पेशेंट और नर्स के बीच कम्युनिकेशन होता है, उसकी प्रॉब्लम को आइडेंटिफाई करने के लिए, उसे डायग्नोज करने के लिए जो भी कम्युनिकेशन होता है और जो कम्युनिकेशन टेक्निक्स यूज़ की जाती हैं वो process recording होता है। यानी कि जो भी कम्युनिकेशन को लास्ट में रिकॉर्ड किया गया वो क्या है, process recording है। जो टेक्निक्स यूज़ की गई हैं उसमें वो सब उसके अंडर आ जाएगा। आइडेंटिफिकेशन डाटा सबसे पहले पेशेंट का लिख लिया, ये सबसे आसान चीज़ होती है। उसके बाद brief summary of the patient problem, जो प्रॉब्लम है उसके बारे में लिख लिया कि क्या तकलीफ़ है उनको, depression है, कब से है और क्या-क्या है साथ में प्रॉब्लम। प्लेस ऑफ इंटरेक्शन, कहाँ पर ये इंटरेक्शन यानी बातचीत किधर हुई है, कौन सी जगह पे, कौन सा हॉस्पिटल था या वार्ड था, ये सारा आपको लिखना है। Description of the environment, environment कैसा था वहाँ पर, अगर तो नॉइज़ थी तो आपको लिख लेना है कि हाँ नॉइज़ थी, पर वैसे तो जो भी कम्युनिकेशन होता है पेशेंट के साथ में इंटरेक्शन होता है वो एक काम एनवायरनमेंट में होना चाहिए, वहाँ पे शांति होनी चाहिए। Reason for selecting the patient, इसके बाद पेशेंट जो सेलेक्ट किया है आपने आ, उसका क्या रीज़न रहा है, पेशेंट के अंदर आपने क्या-क्या चीज़ें पाई हैं, उसका बिहेवियर कैसा है, ये चीज़ इसमें आएगी। जैसे कि because the patient behaviour is very sad and depressed from one week. आपने एक पेशेंट सेलेक्ट कर लिया, एक स्टूडेंट है, स्टूडेंट नर्स है, उन्होंने एक पेशेंट सेलेक्ट किया, उसका रीज़न क्या है कि आपने ये पेशेंट सेलेक्ट किया, तो उसमें कुछ आपने फाइंडिंग्स देखी होगी जो आपको आप जिसके बारे में जानना चाहते होंगे, इसलिए वो आपको लिख देना है अपना रीज़न। मेनिक पेशेंट है उसका लिख दो, बाइपोलर का लिख दो, schizophrenia है वो, जो भी आप कंडीशन का बना रहे हो। ऑब्जेक्टिव्स हमने लिख लिए अपने, तो पेशेंट की मेंटल हेल्थ को इम्प्रूव करना है, उसके जो भी फॉल्स थॉट है उनको प्रिवेंट करना है, और साइकोलॉजिकल सपोर्ट तो इतना ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है। नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। ये फर्स्ट पेज हो गया आपका, ये है नेक्स्ट पेज। तो इसमें ये process recording यानी कि जो बातचीत हुई, मैंने शुरू में ही बताया था कि कम्युनिकेशन, इंटरेक्शन नर्स पेशेंट के बीच में जो होता है वो हमारा क्या होता है, process recording होती है, क्योंकि जो बातचीत हुई है उसको रिकॉर्ड करना ही process recording है। तो यहाँ पे नर्स रिस्पॉन्स यानी कि नर्स ने क्या पेशेंट से कहा, पेशेंट ने क्या रिस्पॉन्स किया, इसमें आपको ऐसा नहीं कि इंग्लिश में लिखने की ज़रूरत है। जो भी लोकल लैंग्वेज, अगर आप पंजाबी में बात कर रहे हो, अगर आप अपनी लोकल लैंग्वेज पहाड़ी में बात कर रहे हो, कुछ और आपकी भाषा है वहाँ की, तो वही लैंग्वेज आप लिख लो। जैसे कि नमस्ते नमस्ते तो क्या हाल है, बढ़िया, तो ये पेशेंट जो भी रिस्पॉन्स कर रहा है वो हम लोग लिख रहे हैं। इसके अंदर कम्युनिकेशन टेक्निक्स कौन सी यूज़ हुई है कि इसके लिए क्या होता है, आपको कम्युनिकेशन टेक्निक्स भी आनी चाहिए। कम्युनिकेशन आपका टॉपिक है, एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, एग्जाम में काफ़ी बार पूछा जाता है। कम्युनिकेशन की बहुत सारी टेक्निक्स होती हैं, उसमें क्लैरिफाइंग होता है, क्वेश्चनिंग होता है और पिन पॉइंटिंग आपने सुना होगा। तो काफ़ी सारे ऐसे टेक्निक्स हैं जो कम्युनिकेशन के अंडर आती हैं, वही टेक्निक्स हमने इसमें लिख दी हैं। फिर इंटरफेरेंस भी लिख दिया उसके बाद नेक्स्ट जो कॉलम बना के। तो ये आप यहाँ से रीड कर सकते हो, बहुत ही ईजी है, ऐसा कुछ भी मुश्किल वाली चीज़ कुछ भी नहीं है। नेक्स्ट पेज है, ये फोर्थ हो गया, ये फिफ्थ, देखिए फिफ्थ पॉइंट, आप उनसे जो जो बातें कर रहे हो बस वो आपको लिखते रहना है। जो पेशेंट आपको जवाब दे रहा है वो आपको लिखना है, चाहे वो जवाब कोई रिलेटेबल नहीं भी है, कुछ मैच नहीं कर रहा है क्वेश्चन के साथ, फिर भी आपको वो उसका आंसर वही लिखना है और साथ में कम्युनिकेशन टेक्निक्स लिखते रहना है। तो ये कंटिन्यूस जो इंटरेक्शन है वो कंटिन्यूस कंटिन्यूशन में आई हुई है और लास्ट में ये बाय लिख दिया गया है यहाँ पे। लास्ट में आपको आपने जो process recording किया है, बातचीत किया है, उसका रिकॉर्डिंग करना है, कंक्लूजन लिख लेना है कि आपके पेशेंट कौन है, उनको क्या प्रॉब्लम है, कैसी उनकी कंडीशन है, आपने कैसे कैसे उनके साथ इंटरेक्ट किया है और आपको क्या फाइंडिंग्स मिली है, वो सब आप लोग लिखोगे। लिस्ट ऑफ इंटरफेरेंस, तो इसमें eating disorder, depression, bipolar disorder, anxiety, जो जो चीज़ आपको उस पर फाइंड आउट हुआ है वो लिख लिया।
जो टेक्निक्स आपने यूज़ करी हैं टू ओवरकम डिफ़िकल्टीज़ उनके बारे में लिख लेना है, जैसे कि psychological support, emotional support, be realistic, stay positive. तो ये चीज़ें जो है हमने लिख ली है इसमें। बस ये इतना ही होता है। वैसे यहाँ पे आपका process recording ख़त्म हो गया है हमारे फॉर्मेट के हिसाब से। उसके बाद ये देखिए इवैल्यूएशन परफॉर्म अगर आप बनाना चाहते हो लास्ट में, तो ये तो लास्ट में ऐसा बना हुआ है जो मेरा पहले का था बना हुआ। इसकी हेल्प से आप काफ़ी बना सकते हो। ऐसा तो नहीं है देखिए कि आप पूरा ही कॉपी करोगे इसको, क्योंकि कुछ लोग ऐसा कमेंट भी मेरे को करते हैं कि आप तो कॉपी करवाते हो, जो मुझे पढ़ने में अच्छा नहीं लगता है ऐसे कमेंट। तो मैं कहती हूँ कि कॉपी मत करो, आपका जो पेशेंट आपको मिला है आप उसकी फाइंडिंग्स इसमें लिखो, पर आप फॉर्मेट तो अ, देख सकते हो। फॉर्मेट से आपको काफ़ी मदद मिल जाती है। बच्चों को फॉर्मेट की ज़्यादा ज़रूरत होती है, बाकी आपको लिखना क्या है वो आपको देखना है। आपके पेशेंट में आपको क्या दिखाई दे रहा है, क्या फाइंडिंग्स मिल रही है, वो आपको ज़रूरी लिखना है होता है। वो आप लिखोगे तो आपको अच्छे से क्लियर होगा चीज़ें। तो मेरा काम तो समझाने का था कि इस तरह से बनाया जाता है। मैं ये नहीं कहती हूँ कि आप तो पूरा कॉपी कर लो, इसको बना लो इससे। <coughs> थोड़ा समझाने का ही होता है वीडियो में मेरा तो, कि भाई समझ आना चाहिए जो भी हमारे व्यूअर्स हैं, जो सब्सक्राइबर हैं, जो हमारे चैनल को देखते हैं, उनका हेल्प होना चाहिए, क्योंकि हमको बड़ा मुश्किल होता था। तो इसीलिए मैंने इस तरह का चैनल बनाया कि ताकि बच्चों को कोई प्रॉब्लम ना हो और वो आराम से बना पाएँ। और फ्रेंड्स प्लेलिस्ट ज़रूर देखना, ठीक है। प्लेलिस्ट में आपको बहुत चीज़ें मिल जाएंगी।